हेलो एंड वेलकम बैक आज हम वीडियो बनाने वाले हैं लिप फैट ग्राफ्टिंग पर तो आपने लिप एन्हांस्मेंट के बारे में सुना हैं बहुत फीमेल्स चाहती हैं कि लिप्स में फिलर करवाएं लिप्स को एन्हांस करवाएं तो फिलर एक बहुत ही यूज्वल स को यूज करा और पर्मनेंटली आपके लिप्स को फिल कर दिया फिलर के साथ प्राब्लम यह होते हैं कि वह एक साल एड़ साल टिपते हैं और उसके बाद आपको प्रसेजर रिपीट कराना पड़ता है जबकि फैट के साथ यह वह एक बार आपने कराया और वह लाइफ टा प्रसेजर है यह बिल्कुल पइनले से निकाल रहे हैं और िस निकालने के बाद उसको फैट को प्रसेस किया जाता है और उसको process करने के बाद, हम उस fat को use कर सकते हैं, कहीं भी भरने के लिए, किसी को eigness car, उन में भर सकते हैं, under eyes में भर सकते हैं, किसी को cheek enhancement के लिए चाहिए, वहां भर सकते हैं, breast के लिए use हो सकता है, buttocks के लिए use हो सकता है, ultimately fat आपी का अपना fat है, और body में किसी भी area में जहां में volume चाहिए वहाँ पर इस fat को हम use कर सकते हैं तो इस fat को use करने के बाद हमें जहां भी भरना है for instance इनको अपने lips में भरवाना था तो हमने इनके lips में fat grafting की है lips की fat grafting जो होती है वो एक छोट ऐसे 1 mm injection के दूब यहां से आपके canalog introduce किया जाता है similar to filler उससे थोड़ा सा जाधा होता है उस area में पूरा का पूरा हम fat को भड़ सकते हैं इस same fat को हम cheeks में use कर सकते हैं chin में use कर सकते हैं under eye में use कर सकते हैं जहां भी हमें in short volume चीए तो in patient का हम specifically दिखाना चाहेंगे यह results कैसा रहा था यह इनका result है after the surgery and यह इनका later on जब वो बाद में आई थी तो तब का result है so this is how fat grafting could be effective इनके case में हमने around 3-4 ml इनके upper lip में use किया है around 1 ml इनके lower lip में भी use किया है ताकि इनके lip को एक अच्छा shape मिल सके थोड़ी सी हमने इनके borders में डाला है थोड़ा सा इनके ऊपर के filter column में डाला है and this is her results और अगर आप भी interested in fat grafting के बारे में जानने के लिए तो आप हमने contact कर सकते हैं and we'll be happy to help you thank you and have a nice day